हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका होस्ट और दोस्त आपके अपने यूट्यूब Weld Tech चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम welding glossary के पार्ट नंबर फोर पे बात करने वाले हैं। ये इस सीरीज़ का ये पार्ट नंबर फोर है और लास्ट वीडियो है इस सीरीज़ का welding ग्लोसरीज और welding टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में या fabrication glossary या fabrication terminology के। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपना वीडियो और शुरू करते हैं अपना स्लाइड्स। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपने छोटी छोटी डेफिनेशंस और टॉपिक्स और पॉइंट्स जो कि जनरली हम लोग fabrication करते टाइम कॉमन लैंग्वेज में यूज़ करते हैं। सबसे पहला है आज का हमारा पॉइंट है जो कि है टेक बेल्ट। फाइनल welding से पहले फाइनल welding को स्टार्ट करने से पहले एक दूसरे जो दो पार्ट्स या तीन जो मैचिंग पार्ट्स हैं उन दूसरों को एक दूसरे से टेक बेल्ट पर रखा जाता है और प्रॉपर अलाइनमेंट किया जाता है। जैसे आप फोटो में देख रहे हैं, ये हमने तीन मैचिंग पार्ट्स हैं, इनको टेक बेल्ट पर रखा जो कॉर्नर से जॉइंट किए हैं। ये टेक बेल्ट करने के बाद फिर अलाइनमेंट करते हैं, प्रॉपर अलाइनमेंट, उसके बाद फिर फाइनल welding करते हैं। टी जॉइंट, जब दो मेंबर्स एक जब दो मेंबर्स के बीच का जॉइंट अप्रॉक्सीमेटली राइट एंगल हो और वो टी जॉइंट कहलाता है। ये एक्चुअल में टी शेप में दिखता है, जैसे आपको एक फ़ोटो में दिख भी रहा है आपको, ये टी शेप में है और ये फ्लैट वेल्ड मारा हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं टेम्पर कलर्स। स्टील को ऑक्सीडाइजिंग एटमॉस्फेयर में लो टेम्परेचर पर हीट करने से जो कलर स्टील सरफेस पर अपीयर होता है वो थर्मिट कलर कहलाता है। टेम्पर टाइम रेजिस्टेंस welding में that part of the steel belt interval during which the current suitable for tempering और हीट ट्रीटमेंट फ्लोस, मीन्स जो सूटेबल करंट है हीट ट्रीटमेंट फ्लोस के लिए पोस्ट बेल्ट के टाइम पे। The current can be single और मल्टीपल इम्पल्स, सिंगल और मल्टीपल इम्पल्स में करंट होता है with varying heat and cool intervals, जिसका कि हीट और कूलिंग इंटरवल्स वेरी करता है। Tensile strength, tension test, tension test के बारे में हम आगे देखेंगे। टेंशन टेस्ट में जब material original cross section area पर कितना लोड विथ स्टैंड करता है वो टेंसाइल स्ट्रेंथ कहलाता है। थर्मेट क्रूसिबल, जिस वेसल में थर्मेट रिएक्शन अकर होती है वो थर्मेट क्रूसिबल कहलाता है। थर्मेट मिक्सचर, मेटल ऑक्साइड और फाइनली डिवाइडेड एल्यूमिनियम का मिक्सचर थर्मेट मिक्सचर कहलाता है। अगर ज़रूरत होती है तो इसमें मेटल अलॉय को मिक्स किया जाता है। टेंशन टेस्ट, टेंशन टेस्ट में टेस्ट इसमें स्पेसिमेन के पर दोनों एंड से लोड अप्लाई किया जाता है, कर उसे ब्रेक किया जाता है। इस टेस्ट से मटेरियल की इलास्टिक प्रॉपर्टी और अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ का पता चलता है। कई बार ब्रेक होने के बाद इलोंगेशन और रिडक्शन ऑफ एरिया भी मेज़र किया जाता है। जैसे आप यहाँ फोटो में देख रहे हैं, ये बीच में एक रॉड है जिसको टेस्ट स्पेसिमेन किया गया है। ये एक साइड और दोनों साइड से लोड अप्लाई करके इसको खींचा जाएगा और फिर उसका इससे टेंशन टेस्ट अप्लाई होगा और इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ और इलोंगेशन का पता किया जाएगा। ये दोनों साइड में स्क्रू स्क्रू कॉलम लगे हुए हैं जिससे टाइट करके अप डाउन करेंगे। एडजस्टेबल अपर क्रॉस हेड है।
चलिए फ्रेंड्स, अब देखते हैं थर्मिट मोल्ड। थर्मिट मोल्ड में मोल्टन मेटल को बनाने के लिए और पार्ट को वेल्ड करने के लिए उसके सराउंडिंग पेरीफेरी में मोल्ड किया जाता है। मोल्ड मीन्स जिसे हम, जिसको हम सांचा कहते हैं, उस कहने का मतलब ये है। थर्मिट रिएक्शन यह एक केमिकल रिएक्शन है जो कि मेटल ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के बीच में अकर होती है, जिससे कि सुपर हीटेड मोल्टन मेटल और एल्यूमिनियम ऑक्साइड स्लैग बनता है। Transverse seam welding, seam welding machine में direction of seam weld essential right angle हो थ्रोट ऑफ डेप्थ के, तब उसे ट्रांसवर्स सीम welding कहा जाता है। Tungsten electrode, a non filler metal electrode used in arc welding और कटिंग। मीन्स आर्क welding और कटिंग में जो non filler metal electrode use किया जाता है वो टंगस्टन इलेक्ट्रोड कहलाता है। थ्रोट डेप्थ, रेजिस्टेंस welding में इलेक्ट्रोड या प्लेटन से nearest point of interference for work flow और सीट की दूरी को थ्रोट डेप्थ कहलाती है। अगर हम यूनिवर्सल हेड के साथ सीम welding मशीन की बात करें तो throat depth is measured with the machine arrange for transverse welding. यहाँ पे अगर हम थ्रोट डेप्थ की बात करें तो जो ए दिया हुआ है ड्राइंग में हम देख रहे हैं उसको यहाँ पे थ्रोट डेप्थ कहेंगे, बी को हॉर्न पैसिंग, यहाँ पे सबका नॉमेनक्लेचर दिया है और सबका जो एब्रीविएशन है वो भी मेंशन किए हुए हैं। थर्मिट welding, थर्मिट welding क्या होता है? ये ग्रुप ऑफ welding प्रोसेस है जिसमें मेटल ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के बीच में केमिकल रिएक्शन होती है, जिससे कि सुपर हीटेड लिक्विड और स्लैग रिजल्टेंट होता है, जिससे फ्यूजन क्रिएट होता है। Filler metal when used is obtained for the liquid metal. आप यहाँ फोटो में देख रहे हैं जो रेल ट्रैक बनाया हुआ है वो थर्मिट welding से जनरेट किया गया है, उससे welding की गई है। Toe of the weld, weld face और बेस मेटल के जंक्शन को टो कहा जाता है। टो क्रैक, जो जब टो वेल्ड में क्रैक अकर होती है उसे टो क्रैक कहते हैं। जैसे आप यहाँ फोटो में देख रहे हैं ये टो किया गया और ये टो में जो जन, क्रैक जनरेट हुई है उसे टो क्रैक किया गया है, कहा गया है। Under cutting, poor weaving technique या एक्सेसिव welding स्पीड की वजह से जब एल्ड एज, एल्ड वेल्ड एज पर क्रेटर क्रिएट होता है उसे अंडर कटिंग कहा जाता है। क्रेटर एज पर, क्रेटर पर हमने एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं क्रेटर क्रैक के ऊपर <clears throat> चैनल पे मिल जाए है। अब अंडर कटिंग, जब वेल्ड और बेस मेटल में सही से फिलअप ना हो और अनफिल्ड पोर्शन रह जाए उसे अंडरकट कहेंगे। जैसे आप यहाँ वीडियो फोटो में देख रहे हैं ये दोनों साइड और यहाँ रूट में भी अंडरकट दिया है, इसको अंडरकट कहा गया है। ये एक welding का डिफेक्ट भी होता है जिससे welding में सही से बॉन्ड नहीं होता है वेल्ड मटेरियल और पेरेंट मटेरियल के बीच में। अंडरबीट क्रैक, जब crack H A Z means heat affected zone में हो और बेस मेटल की सरफेस तक एक्सटेंड नहीं हो उसे अंडरबीट क्रैक कहा गया है। एच ए जेड या हीट अफेक्टेड जोन पे भी हमने एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। अपसेट, प्रेशर की वजह से जब वेल्ड रीजन में वेल्ड रीजन वॉल्यूम में लोकलाइज इंक्रीमेंट हो उसे अपसेट कहलाता है। Vertical position, vertical position welding में axis of weld, axis of weld vertical होती है। जैसे कि पाइप welding में पाइप की पोजीशन वर्टिकल होगी और वेल्ड, welding हॉरिजॉन्टल पोजीशन में परफॉर्म होगी। जैसे यहाँ फोटो में देख रहे हैं, जो फर्स्ट वाला है वो थ्री एफ पोजीशन में है, ये एक्सिस ऑफ वेल्ड है, और सेकंड वाला थ्री जी पोजीशन है जिसमें एक्सिस ऑफ वेल्ड दोनों में हॉरिजॉन्टल पोजीशन में दी गई है। वीविंग, वेल्ड पास से जो वेल्ड डिपॉजिट होता है वेल्ड बीट कहलाता है। जैसे कि आप यहाँ फोटोज़ में देख रहे हैं, number of weld number of weld weaves दी गई हैं, इन्हीं वेल्ड वीव से वेल्डर्स परफॉर्मेंस करते हैं। वेल्ड की bead. Weaving, weaving weld metal deposition की टेक्निक है। जनरली आर्क के सेमी सर्कुलर मोशन और left to the direction of weld generate होती है। वीविंग सीरीज से विथ ऑफ डिपॉजिट इंक्रीज होता है और ओवरलैप डिक्रीज होता है। ये स्लैग फॉर्मेशन में भी असिस्ट करता है। जैसे आप यहाँ फोटो में देख रहे हैं, नंबर ऑफ वीविंग्स दी गई हैं जिनको भी वेल्डर्स अपने, आ, अपना एक्सपीरियंस के बेसिस पे परफॉर्म करते हैं, अकॉर्डिंग टू मटेरियल और अकॉर्डिंग टू ग्रुप पोजीशन उसके हिसाब से परफॉर्म करते हैं। वेल्ड बीड, वेल्ड पास से जो वेल्ड डिपॉजिट होता है वो वेल्ड बीड कहलाता है। वेल्ड गेज, welding के शेप और साइज़ को चेक करने के डिवाइस को वेल्ड गेज कहते हैं। वेल्ड मेटल, welding के टाइम जो मेटल मेल्ट होता है उसे वेल्ड मेटल कहा, कहा जाता है। वेल्ड सिंबल पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन होता है जो कि ड्राइंग्स पर रिप्रेजेंट किए जाता है कि किस टाइप की और किस साइज़ की welding परफॉर्म करनी है और किस टाइप की welding परफॉर्म करनी है पेरेंट मटेरियल के ऊपर। वेल्डेबिलिटी, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है जिससे मेटल welding से under pressure, under pressure strong bond create करता है। When solidifying from liquid, liquid से जब सॉलिडिफाई होगा तो under pressure strong bond create करता है। अपसेटिंग फोर्स, फ्लैश और अपसेट welding में फोर्स एग्जर्ट को अपसेटिंग फोर्स कहते हैं। वेल्डर सर्टिफिकेशन, इसका मतलब है जो भी वेल्डर सर्टिफाई है उसकी welding prescribed standard for welding को मीट करती है। इलेक्ट्रोड लीड, इलेक्ट्रोड होल्डर और आर्क आर्क welding के सोर्स के बीच में के कंडक्टर को इलेक्ट्रोड लीड कहा जाता है। वर्क लीड, वर्क पीस और आर्क welding के सोर्स के कंडक्टर को वर्क लीड कहा जाता है। जैसे आप यहाँ फोटो में देख रहे हैं, एक इलेक्ट्रोड लीड है और एक वर्क लीड है। वर्क लीड को वर्क से कनेक्ट किया है, इलेक्ट्रोड लीड को इलेक्ट्रोड, और दोनों साइड से प्लस माइनस के सोर्सेज हैं। Welding procedure, the detailed methods and practices including all joints welding procedure involved in the production of a weldment. Welding rod, gas welding brazing process और आर्क welding प्रोसेस में जब इलेक्ट्रोड फिलर मेटल प्रोवाइड नहीं करता है तब welding रॉड का यूज़ किया जाता है। ये वायर या रॉड के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है।
Welding symbols, reference line, arrow, basic weld symbols, dimensions and other data, supplementary symbols, finish symbol tail, specification process और अदर रेफरेंस। ये आठ एलिमेंट्री असेंबली सिंबल्स होते हैं जो कि welding सिंबल्स में इंक्लूड होते हैं। ये ड्राइंग्स में या स्पेसिफिकेशंस में मेंशन होते हैं जिससे कि हमको ड्राइंग पढ़ने में इजी रहता है। Welding टिप, welding के लिए टिप यूज़ होती है जिससे फीडिंग वायर को डायरेक्शन प्रोवाइड की जाती है। Wire feed speed, arc welding में या थर्मल स्प्रेइंग में इंच पर इंच इंच पर मीटर से जो फिलर मेटल कंज्यूम किया जाता है उसे वायर फीड स्पीड कहा जाता है। एक्सरे, एक्सरे एक रेडियोग्राफी टेस्ट है होता है जिससे इंटरनल वेल्ड डिफेक्ट्स को डिटेक्ट करने के लिए परफॉर्म किया जाता है। यील्ड पॉइंट, यील्ड पॉइंट वो पॉइंट ऑफ स्ट्रेस होता है जिसके बाद अगर मटेरियल पर लोड इंक्रीज किया गया हो तो मटेरियल डिफॉर्म होना स्टार्ट कर देता है। Welding टॉर्च, गैस welding और ब्रेजिंग में गैस के मिक्सिंग और फ्लो को कंट्रोल करने वाले डिवाइस को welding टॉर्च कहा जाता है। Welding transformer, a device providing current to the desired voltage, means एक डिवाइस होता है जो कि करंट प्रोवाइड करता है डिजायर्ड वोल्टेज का। वेल्डमेंट, welding से जो कंपोनेंट्स फॉर्म किए जाते हैं वो वेल्डमेंट कहलाते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को भी प्रेस करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें। Thank you friends, thanks for watching.